हैसा नहीं है कि केवल और केवल पुरुष ही क्राइम करते हैं, महिला भी क्राइम करती हैं, कई बरी वो इंटेंशनली क्राइम करती हैं और कई बरी उनको क्रिमिनल किसिस में फसाद दिया जाता है intentionally में देखिए बहुत चीज़ें आती हैं जैसे cheating है, murder है या और भी बहुत सारे IPC के cases हैं जिसमें की महिलाएं lift रहती हैं हाला कि उनकी proportion in comparison to the male person वो काफी कम होती है क्योंकि बहुत सारे crimes पुरुश करते हैं, बहुत कम crimes होते हैं जो की महिलाएं उसमें involved होती है या अगर हम बात करें फसाने की, तो ऐसे में जैसे 498A का case है तो बहुत अपनी mother-in-law को उसमें accused मना देती है या sister-in-law है या और husband के और female जो relatives हैं उनको भी accused मना दिया जाता है ऐसे में जब बात आती है arrest की, तो क्या महिलाओं को arrest करना किसी भी time पर arrest किया जा सकता है क्या उनके कोई rights हैं इसके regarding यदि police ने किसी भी महिला की statement record करनी है तो ऐसे में क्या law है, क्या महिला के rights हैं, ये सब कुछ पता होना चाहिए आज का वीडियो इसलिए भी important है कि हर एक महिला को अपने rights regarding the arrest पता होने चाहिए अपने rights regarding the police station पता होने चाहिए तो आज के इस वीडियो में हम इसी topic के ओपर बात करेंगे वीडियो का अंत्रक जरूर देखेगा और वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको request कर दूँ कि यदि आपने अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया है तो चैनल को subscribe कर लीजिए साथ ही notification bell icon भी दबा दीजिए और यदि आपकी कोई भी legal समस्या है legal query है तो आप मुझे भेज सकते हैं ताकि मैं आपको उसका appropriate solution बता सकूँ तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं महिलाओं के interest और right को protect करने के लिए CRPC में amendment की गई 1973 में और उसमें section 46 clause 4 में ये बताया गया कि जब भी किसी महिला को arrest करना है तो ऐसे में time का बहुत ध्यान रखना है आप किसी भी time पर police किसी भी time पर जाके महिला को arrest नहीं कर सकती चाहे वो महिला police ही क्यों ना हो देखिए महिला को arrest करने के लिए महिला police ही होनी चीए ये हम सब को पता है लेकिन क्या महिला police किसी भी time पर जाकर के किसी भी महिला को जो की co-accuse है या accused है किसी case में उसको arrest कर सकती है नहीं ऐसा बिल्कुल भी नहीं है महिला police भी उसको जदी arrest करना है तो उसको sunset से पहले करना है और sunrise के बाद में करना है यानि कि जो दिन का वक्त है sunrise के बाद यानि कि जब दिन शुरू हो जाता है और दिन खतम होने से पहले पहले ही arrest करना है यदि sunset हो जाता है तो sunset से लेकर और sunrise तक उसको arrest नहीं कर सकते है यानि कि शाम को रात को उसको अरेस्ट नहीं कर सकते हैं चाहे वो महिला पुलिस ही क्यों ना हो यह तो यह अमेंडमेंट की गई थी CRPC में ताकि महिलाओं के राइट्स प्रोटेक्ट किये जाएं और इसका एक रीजन था यह डालने का क्योंकि बहुत सारे incidents सामने आए हाई कोर्ट के सुप्रीम कोर्ट के government के सामने आए जहां पर महिलाओं को बाद में अरेस्ट किया गया Sunset के बाद में यानि की रात को आदी रात को ऐसे में उन महिलाओं के साथ बहुत अत्याचार हुँआ बहुत harassment हुई जो कि पुलिस वालों के द्वारा ही की गई उनकी modesty को ठेस पहुचाई गई और ये देखा गया कि यदि उनकी security करनी है उनका welfare करना है तो ये एक amendment करनी बहुत जरूरी है कि उनके arrest का time period इसको define किया जाए और sunset और sunrise के बीच में इसको ना किया जाए लेकिन इसमें एक exception भी है कि यदि किसी भी महिला ने कोई भी grave offense किया है तो ऐसे में उसको यदि arrest करना है after sunset भी यानि कि जो मैं आपको बतारूं sunset के बाद और sunrise से पहले शाम को रात को भी arrest करना है क्योंकि उसने बहुत grave offense किया है तो ऐसे में magistrate की permission लेने पड़ेगी ऐसे में भी police खुद उसको arrest नहीं कर सकती है police को magistrate को convince करना होगा कि ये offense बहुत grave है और इस महिला को arrest करना बहुत जरूरी है तब ऐसे में जा करके उस महिला को रात में arrest किया जा सकता है only with the permission of the magistrate इसके बाद हम बात करते हैं कि यदि किसी भी महिला का police ने बयान लेना है statement लेनी है तो ऐसे में police उस महिला को कभी भी थाने नहीं बुला सकती है हम आम तोर पर देखते हैं कि जैसे 498A का case है उसमें mother law है या sister in law है तो उनको police थाने बुला लेती है और लोग चले भी चाते हैं लेकिन मैं आपको बता दू कि CRPC में ही law है कि कोई भी महिला को police थाने नहीं बुला सकती है चाहे statement ही record करनी हो उसकी बयान ही लिखने हो तब भी police उसको नहीं बुला सकती है उसकी statement स्टेटमेंट वहीं record होगी जहां पर महिला रहती है किसके सामने होगी उसके family members के सामने होगी और एक woman constable भी होनी चाहिए तो यह आपको पता होना चाहिए कि जब भी किसी महिला को police बुलाती है statement record करने के लिए बुलाती है तो आपको यह पता होना चाहिए कि आपका right है कि आप अपने statement अपने घर में अपने family members के साथ में दे सकते हैं साथ में woman police constable हो सकती है कोई भी police वाला किसी भी महिला से जबरस्ती उसको police station बुला करके उसकी statement नहीं record कर सकता और यदि ऐसा होता है तो आप उस police official की complaint कर सकते हैं आप उसके against action भी ले सकते हैं ऐसे में ये सभी चीजें महिलाओं की rights उसके interest और security को ध्यान में रखते वे बनाए गए हैं जो कि बहुत सारे लोगों को नहीं पता हैं ये सभी आपको पता होने चाहिए ताकि आप लोग भी एक जागरुक इंसान बने और अपने हक के लिए लड़ें आशक करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा यदि वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और शेयर दुरूर कीजेगा अगली बारी मिलेंगे नए वीडियो में